अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों।
वालेकुम अस्सलाम।
आज हम रक्स इस सबक का हिस्सा मुख्तलिफ हरकत में हाथ और पैर की हम आहंग हरकत देखेंगे। बच्चों, आप तैयार है?
हाँ हम तैयार हैं।
थोड़ा ज़ोर से बोलो, आप तैयार है?
हाँ हम तैयार हैं।
शाबाश। जीशान बेटा आपकी अम्मी घर पर मलाई से मक्खन भी तैयार करती है?
जी। हाँ करती है।
आपने अपनी अम्मी को मक्खन निकालते और छाछ बनाते देखा है?
हाँ देखा है।
आप मुझे बतलाओ करके कि किस तरह आपकी अम्मी मक्खन निकालने के लिए और छाछ बनाने के लिए अपने हाथों को हरकत देती है। शाबाश, बहुत अच्छे। हाँ इसी तरीके से। अरहान बेटा, आप भी जीशान के साथ करें। शाबाश, वेरी गुड। एक हाथ आगे, एक हाथ पीछे, एक हाथ आगे, एक हाथ पीछे। इसी तरह हाथों को हरकत देते हुए अच्छा सा मक्खन निकाला जाता है। हाँ बेटा, ऐसे ही करे धीरे धीरे, एक हाथ आगे, दूसरा हाथ पीछे। शाबाश, वेरी गुड। बच्चों, बतलाओ तो तुम सुबह कब उठते हो?
छह बजे। मैं साढ़े छह बजे।
आप स्कूल कब आते हो?
साढ़े दस बजे।
आपके स्कूल की रेसेस कब होती है?
डेढ़ बजे।
बच्चों, आपके स्कूल की छुट्टी कब होती है?
पाँच बजे।
बच्चों, आप जब सात बजे, छः बजे, साढ़े दस बजे ये बोल रहे हो तो आपको कैसे पता कि अभी छः बजे है, साढ़े छः बजे है, दस बजे है?
घड़ी देखकर।
शाबाश, घड़ी हमें वक्त बतलाती है। बच्चों, आपने अलग अलग डिज़ाइन की घड़ियाँ देखी है?
हाँ देखी है।
आपने ऐसी बड़ी घड़ी देखी है जिसमें एक रखास यानी पेंडोलियम होता है?
हाँ देखी है।
ऐसी घड़ी किसके घर पर है?
मेरे घर पर।
अच्छा अजीम, तुम बतलाओ तो रखास वाली जो घड़ी है वो किस तरह हरकत करती है? शाबाश, दाएं बाएं दाएं बाएं। जकी, तुम भी अजीम के साथ करो। शाबाश, घड़ी का रखास इसी तरह लगातार दाएं बाएं दाएं बाएं हरकत करता ही रहता है, है ना? जकी और जिशान, शाबाश, बहुत अच्छे। धीरे धीरे करो बेटा, इसी तरह घड़ी का ये जो रखास है दाएं बाएं एक सा हरकत करते ही रहता है।
प्यारे बच्चों, आपने जिराफ, जेबरा, घोड़ा, हाथी, शेर ये जानवर देखे हैं?
हाँ देखे हैं।
बच्चों, इनमें सबसे बड़ा जानवर कौन सा है?
हाथी।
हाथी। हाँ शाबाश। आपने हाथी देखा है?
हाँ देखा है।
हाथी को कितने पैर होते हैं?
चार।
हाथी के चेहरे पर लंबी सी क्या होती है?
सूंड होती है।
सूंड होती है। हाथी की ये सूंड लंबी होती है। बच्चों, आपने कभी हाथी की सूंड वाला खेल खेला है?
हाँ खेला है।
हाँ, इस खेल में क्या करते हैं भला? इस खेल में एक हाथ कान को लगाकर दूसरा हाथ सीधा रखकर पकड़म पकड़ाई का खेल खेलते हैं, है ना? बच्चों बतलाओ तो हाथी की सूंड किस तरह हरकत करती है? शाबाश, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, इस तरह हाथी अपनी सूंड को ऊपर नीचे करता है। और किस तरह हरकत देता है? हाँ, दाएं बाएं भी हिलाता है सूंड को वो अपनी, उसकी सूंड दाएं बाएं भी हरकत करती है। बच्चों, हाथी की ये जो सूंड है इसको वो अपने हाथ की तरह इस्तेमाल करता है। अपनी सूंड से वो चीजों को उठाता है और पकड़ता है। प्यारे बच्चों, आपने कभी झूला झूला है? हाँ, झूला झूलने में कितना मज़ा आता है ना। झूला आगे पीछे आगे पीछे हरकत करता है और हम झूले पर बैठकर आगे पीछे झोंके लेते हैं। झूले में झूलने में बहुत मज़ा आता है। बच्चों, अभी हमने हम आहंग हरकत में देखा है कि छाछ किस तरह बिलोई जाती है, हाथों को किस तरह हरकत दी जाती है इसमें। इसके बाद हमने देखा है कि घड़ी का रक्कास यानी पेंडुलम दाएं बाएं हरकत करता है और हमने हाथी की सूंड की हरकत को देखी है कि हाथी अपनी सूंड किस तरह हिलाता है और झूले पर किस तरह से झोंका लिया जाता है और झूला किस तरह आगे पीछे हरकत करता है। बच्चों, आप भी इस तरह की हरकत की मश्क अपने घर पर करें, करेंगे ना?